निकाय चुनाव में ओबीसी आरक्षण के मामले को लेकर गठित किया गया उत्तर प्रदेश राज्य स्थानीय निकाय समर्पित पिछड़ा वर्ग आयोग आज पहली बैठक होने जा रही है आयोग की, और हमारे साथ में इस समय आयोग के अध्यक्ष न्यायमूर्ति राम अवतार सिंह जी, जो बाकी सदस्य हैं वो सभी यहाँ पर मौजूद हैं और उनसे बातचीत करेंगे, जानेंगे आखिर कितना वक्त आयोग को लगेगा उस प्रक्रिया को पूरा करने के लिए जिस उद्देश्य से इस आयोग का गठन किया गया है। तो बातचीत करते हैं यहाँ पर जो आयोग के अध्यक्ष हैं राम अवतार सिंह जी से। सर, जो आयोग है छः महीने के लिए गठित हुआ है, लेकिन क्या लगता है आप लोग को कितना वक्त लग सकता है, क्योंकि उत्तर प्रदेश इतना बड़ा राज्य है?
अभी तो हमें आदेश हुआ है कि आप ढाई तीन महीने में रिपोर्ट सबमिट कर दीजिए, उस पर फॉलोअप एक्शन होता है, फिर तीन महीने और लगेंगे, इसलिए छः महीने में कंप्लीट होगा वो प्रोसीजर। अब देखिए कितना समय लगता है। अभी नया ही काम है हमारे लिए, नई चीज़ है, सब पूरे यूपी में घूमना है, हर ज़िले में, हर कमिश्नर हेडक्वार्टर पर, और वहाँ जो हमें कलेक्शन डाटा कलेक्ट करने हैं, जो इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करनी है, वो थ्रू रेवेन्यू डिपार्टमेंट करनी है, और कर कर फिर उसके बाद रिपोर्ट तैयार करेंगे।
सर, रेवेन्यू डिपार्टमेंट के अलावा और क्या सोर्सेज हो सकते हैं इस डेटा को लेने के लिए जब हम सर्वे की बात करते हैं तो?
हाँ, पब्लिक से भी पूछ सकते हैं हम, पब्लिक से जो गणमान्य लोग हैं उनसे पूछताछ कर सकते हैं, और अगर रेवेन्यू डिपार्टमेंट की इंफॉर्मेशन हमें गलत मिल लगती है तो इधर उधर भी पूछताछ कर सकते हैं हम।
तमाम सर संगठन भी होते हैं जो इस तरह के आयोग, मतलब पिछड़ों के लिए मान लीजिए कोई संगठन काम कर रहा है, तो क्या वो हमारे लिए एक सोर्स के रूप में काम कर सकते हैं ऐसे?
तो कह नहीं सकते करेंगे क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे।
तो कोई रूपरेखा सर अभी काम को लेके तैयार?
अभी तैयार नहीं हुई, रूपरेखा भी तैयार नहीं हुई, उसी के लिए मीटिंग होनी है अब, रोज ही होगी करीब करीब मीटिंग, उसी के लिए रिपोर्ट मीटिंग होकर तय करना है क्या करना है। कुछ राज्य सरकार से दिशा निर्देश भी आएंगे, कुछ पुराने जजमेंट्स हैं हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के, उन्हें पढ़कर तैयार करेंगे क्या क्या उसमें आवश्यकताएं हैं, क्या क्या ज़रूरतें हैं, क्या इस तरह से तैयार करना है, तो अभी टाइम लगेगा इसमें।
तो हमने जाना है किस तरह से आयोग जो है पूरे प्रदेश में जितने ज़िले हैं वहाँ पर संपर्क करेगा, जो डाटा है वो कलेक्शन का काम किया जाएगा। रेवेन्यू डिपार्टमेंट का जो डाटा है वो सबसे प्राइमरी सोर्स हम कह सकते हैं। हालांकि इसके अलावा लोगों के माध्यम से, जो गणमान्य लोग होते हैं उनके माध्यम से भी डाटा एकत्रित किया जाएगा और उसके बाद में पूरी एक रिपोर्ट कंपाइल की जाएगी। आगे की जो रणनीति है बहुत जल्द पूरी तरह से तैयार हो जाएगी। कैमरा सहयोगी जितेंद्र के साथ शैलेश अरोरा, ABP Ganga, लखनऊ।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी। ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।